Hey guys, welcome back to my channel. दोस्तों, मैं कई दिनों से, इनफैक्ट कई महीनों से मैं सोच रहा था कि मैं लेग shortness के ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊं। uh, किसी का अगर पैर छोटा हो गया है एक्सीडेंट या फ्रैक्चर के बाद, कभी-कभी हो जाता है shortness, स्पेशली बोन ग्राफ्टिंग के बाद लोगों का पैर थोड़ा सा शॉर्ट होता है, जो कि डॉक्टर आपको बता देते हैं दोस्तों। तो चलिए, अगर किसी का पैर शॉर्ट हो गया है तो कैसे मैनेज करना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों। दोस्तों, मैं सोच रहा था कि ये वीडियो मैं करीब दो चार दिनों के बाद में शूट करूंगा, उसके बाद मैं आप सबसे इसके बारे में बात करूंगा, बट टाइम बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। मैं जैसे तैसे ये वीडियो बना रहा हूँ, आप मेरी हालत देख सकते हो। आ, मैं चेहरा तक नहीं धो पाया हूँ अभी, और आप पीछे कैमरे से मैं दिखाता हूँ मेरे रूम की हालत अभी। तो दोस्तों, मेरे रूम की हालत, ये पूरा का पूरा बैग बिखरा पड़ा हुआ है, शूज़ पड़े हुए हैं, और ये आपका शू के इंसोल्स बहुत सारे पड़े हुए हैं इधर। दोस्तों, अब मैं बताता हूँ कि ये मेरा रूम बिखरा क्यों। दोस्तों, दो दिन पहले ही मुझे अचानक से कॉल आया आ, मेरे ऑफिस से, और मुझे सडनली किसी शिप को ज्वाइन करना है। मैं करीब दो तीन महीने पहले ही आया हूँ दोस्तों। टाइम बहुत ही कम टाइम स्पेंड किया हूँ अपने फैमिली के साथ, बट सडनली कोई इमरजेंसी हो गई है किसी शिप पे, तो यही रीज़न है कि मैं uh, जल्दी से जल्दी मैं शिप पे जा रहा हूँ, और यही रीज़न है कि मैं इस टॉपिक पे जल्दी से जल्दी वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों, मुझे लग रहा था कि मैं इस टॉपिक पे वीडियो कुछ दिनों के बाद बनाऊंगा, बट टाइम बिल्कुल भी नहीं है। शिप जाने के बाद तो वीडियो बिल्कुल भी नहीं बन पाएगा दोस्तों। वीडियो अगर कभी बन भी गया तो वीडियो अपलोड नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप लोग को मालूम है कि वहाँ पे डेटा का बहुत ज़्यादा इशू होता है। ये मैंने आप सबको पहले भी बोला था दोस्तों। तो चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं कि मैं कैसे Short Leg को मैनेज करता हूँ। मैं आप सबको बता दूं कि ये जो मेरा पैर है वो लगभग एक इंच शॉर्ट है दोस्तों। बोन ग्राफ्टिंग के बाद लगभग एक इंच शॉर्ट हो गया था मेरा पैर। तो मैं कैसे इसको मैनेज करता हूँ, चलिए फटाफट से मैं आप सबको दिखाता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले मैं कैजुअल शू में दिखाता हूँ मैं कैसे इसको एडजस्ट करता हूँ। तो नॉर्मली अगर आप 10 नंबर के शूज़ पहनते हो तो आपको 11 या 12 नंबर के शूज़ मंगाने होंगे, खरीदना होगा आपको, क्योंकि मैं इसमें इंसोल्स ऐड करने वाला हूं दोस्तों। आप इंसोल्स इसको बोलते हैं। आप किसी भी मोची की दुकान में रोड साइड में अगर जो पॉलिश वगैरह, शू पॉलिश वगैरह करता है, उनके पास भी अगर आप जाओगे तो इस टाइप के आपको दस पंद्रह रुपये में ये मिल जाता है दोस्तों। तो ये एडिशनल खर्च है जो कि आपको करना होगा। तो लगभग मेरा एक इंच पैर शॉर्ट है, तो ये लगभग पाँच एम एम का होता है दोस्तों। इसकी जो विड्थ है वो लगभग पाँच एम एम की होती है। तो तीन शीट मतलब पंद्रह एम एम ये हो गया।
और ये लगभग दस एम एम, दस या पंद्रह एम एम ये, ये हो गया दोस्तों। मैं एग्जैक्टली ऐसा मेज़र करके तो नहीं पहनता, जो मुझे कंफर्टेबल लगता है इसको डालने के बाद। अगर सपोज़ ये डालने के बाद भी मेरी कमर थोड़ी सी नीची लगती है तो मैं एक और ऐड कर लेता हूँ। ये डाल के पहनने के बाद अगर थोड़ा सा लगता है कि मुझे नहीं एक निकाल देना है तो मैं एक यहाँ से निकाल देता हूँ दोस्तों। तो नॉर्मली मैं करता क्या हूँ कि ये तीन ऐसे इंसोल्स हो गए, ये इंसोल्स इस टाइप से घुसा देना है। अब देखो, मैं ओवर साइज शूज़ के बारे में इसलिए मैं बात किया क्योंकि अगर आप सपोज दस नंबर का शूज़ पहनते हो और दस नंबर का ही अगर आप शूज़ लोगे तो इंसोल्स लगाने के बाद दोस्तों बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा, आप कंफर्टेबल फील नहीं करोगे। बट अगर आप दस नंबर के शूज़ पहनते हो और बारह नंबर के शूज़ लोगे ना और इंसोल्स अगर आपने लगा लिया तो बहुत ही अच्छा फिट आएगा दोस्तों, आपको परेशानी नहीं होगी। हाँ, हो सकता है कि जो दूसरा पैर है वो थोड़ा सा लूज होगा, बट लूज होना चलता है, बट टाइट होना एकदम से नहीं चलता है दोस्तों। अब मैं आपको ये तो कैजुअल शू हो गया, अब मैं दिखाता हूँ वर्किंग शू जिस पे मैं इंसोल लगाया हूँ। वो मेरा सेफ्टी शू है। एक्चुअली शिप पे मैं इस वाले शूज़ को पहन के मैं काम करता हूँ और इस पे भी मैं इंसोल्स लगाया हूँ दोस्तों। अब दिखाता हूँ मैं आपको, ये देख रहे हो, ये मैंने अमेज़ोन से मंगाया था। ये काफ़ी फ्लफी, काफ़ी सॉफ्ट है दोस्तों, आप देख सकते हो ये कैसे प्रेस हो रहा है। ये एक थोड़ा भी स्ट्रेस नहीं आता है नी में, इसके लिए मैंने इसको मंगाया था। ये थोड़ा महंगा है, ये मुझे लगभग साढ़े छः सौ या सात सौ रुपये का पड़ा था अमेज़ोन से। ये लगभग दोस्तों आप देखोगे तो करीब करीब ये पंद्रह एम एम के आसपास इसकी विड्थ है, पंद्रह से बीस एम एम के आसपास इसकी विड्थ है दोस्तों। तो सबसे पहले मैं इसको डालता हूँ सबसे नीचे, एंड then ये लगभग पाँच पाँच एम एम के तीन शीट, मतलब तीन इंसोल्स मैंने डाल दिए। मैंने बताया था ना, रोड साइड किसी भी मोची की दुकान में आपको ये मिल जाएगा इजीली। तो मैं तीन इसको इंसर्ट करता हूँ, तीन इंसर्ट कर दिया, और ये जो ओरिजिनल इंसोल आपका शू के साथ आता है ये मैंने लगा दिया। तो मैंने दोस्तों दोनों ही शूज़ दिखा दिए आपको, वर्किंग शूज़ और कैजुअल शूज़। अब मैं आपको अपना पोस्चर दिखाता हूँ, अपना गेस्चर दिखाता हूँ कि बिना शूज़ के, मतलब बिना इंसोल्स के मैं कैसा दिखता हूँ, मैं कैसे चलता हूँ, और शूज़ यानी शूज़ में इंसोल्स डालने के बाद मैं कैसा दिखता हूँ और कैसे चलता हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आ, बिना शूज़ के, मतलब बिना हाइट एडजस्टमेंट के मेरी पोस्चर जो है ऐसे बनती है। अब देखो दोनों पैर मैं सीधा कर रहा हूँ, बट राइट साइड थोड़ा झुका हुआ लगता है दोस्तों। हालांकि चलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। अब देखोगे तो देखो मैं कैजुअली ऐसे चल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है दोस्तों। बट अगर आपके पास ऑप्शन है, अगर आपके पास ऑप्शन है इसको एडजस्ट करने का, अगर आपको सौ रुपये में, दो सौ रुपये में अगर काम बन जा रहा है दोस्तों, तो क्यों आप अपने पैर को ऐसे झुका के चलोगे? आप अपना गेस्चर पोस्चर सही सुधार के चलो, सो that बुढ़ापे में भी आपको कोई दिक्कत नहीं हो, नी में कोई दिक्कत ना हो, आपके जो हिप बोन है उसमें कोई दिक्कत ना हो दोस्तों। इसके लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर आपका पैर शॉर्ट है तो आप उसको इंसोल से एडजस्ट करके बहुत अच्छे से मैनेज करके चल सकते हो दोस्तों। एक इंच तक मैं फिर से मैं आपको बताता हूँ, एक इंच तक अगर आपको पैर में कुछ भी shortness है तो बहुत ज़्यादा इशू नहीं आएगा। मेरा एक इंच का shortness है, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है दोस्तों, बट मैं इसको मैनेज कर लेता हूँ इंसोल से। इंसोल लगाने के बाद मैं एकदम नॉर्मली दिखता हूँ, नॉर्मली मैं चलता हूँ। तो मैं आप सबको भी बताता हूँ, अगर आपका पैर शॉर्ट है तो आप इंसोल लगा के आप उसको मैनेज कर सकते हैं। अब मैं इंसोल लगा के मैं अपना पोस्चर दिखाता हूँ, अपना चाल में दिखाता हूँ मैं कैसे चलता हूँ, वो इंसोल डालने के बाद मैं आपको मिलता हूँ। चलो, कहीं नहीं बेटा, कहीं नहीं बेटा। तो राइट वाले पैर में इंसोल्स लगा हुआ है दोस्तों, और आप देख सकते हो कि आप देख रहे हो ये बराबर अभी बेल्ट बेल्ट की जो आप वीट देखोगे, बेल्ट मेरा एक समान एक आकार में है दोस्तों। अब मैं आपको चल के दिखाता हूँ। अब दोस्तों मैं कैजुअल शूज पहन के दिखाता हूँ मैं आप सबको। ये देखो, कैजुअल शूज पहनने के बाद भी आप देखोगे ये जो बेल्ट है एक ही लेवल पे मेरा आ रहा है दोस्तों। पहले क्या था, इस टाइप से <laughs> तो मैं कर भी नहीं पा रहा, इस टाइप से झुका हुआ था पैर ऐसे, अभी वो एकदम बिल्कुल एक बराबर में दोस्त। तो मैं इस टाइप से मैं मैनेज करता हूँ अपने पैर shortness को। तो चलिए <laughs> दोस्तों, पता नहीं मैं कब मैं वीडियो बना पाऊंगा दोस्तों, क्योंकि कल मेरी फ्लाइट है, कल मैं मुंबई जा रहा हूँ और मुंबई के बाद परसों मैं लंदन जा रहा हूँ। उसके नेक्स्ट डे मैं लंदन से जिब्राल्टर जा रहा हूँ और जिब्राल्टर से मेरी ज्वाइनिंग है। जिब्राल्टर से मैं शिप से मैं शायद मैं ब्राज़ील जाऊँगा, ऐसा प्लान है। तो देखते हैं दोस्तों फिर आप सबसे कब मुलाकात होती है। <laughs> मुझे भी बहुत बुरा लग रहा है कि अचानक से मुझे जाना पड़ रहा है। तो चलिए कोई बात नहीं दोस्तों, मिलते हैं आप सबसे बहुत जल्दी। स्टे पॉजिटिव, एक्सरसाइज करते रहिएगा दोस्तों। एंड uh, जो लोग सोच रहे हैं ना, जो लोग uh, जिनको लग रहा है कि नहीं यार uh, मेरा पैर नहीं जुड़ेगा या तो फिर मैं लिम्प करता रहूँगा, या फिर जिनको लग रहा है कि मेरा पैर शॉर्ट हो गया है, लाइफ में कुछ भी पॉसिबल है दोस्तों, कुछ भी पॉसिबल है। मुझे लग रहा था पहले मैं ड्यूटी ज्वाइन ही नहीं कर पाऊंगा, बट मैं दूसरी बार मैं ड्यूटी जा रहा हूँ दोस्तों। तो आप सब भी पॉजिटिव रहिए एंड आप देखोगे कि आप जिस टाइप से नॉर्मली आप अपनी ज़िंदगी जी रहे थे, आप वैसे ही आप अपनी ज़िंदगी जीना स्टार्ट कर दोगे दोस्तों। चलिए बाय बाय दोस्तों।
আমি দুধ যাব।